नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का amit three mountain YouTube channel में। इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा bank of baroda new interest rates June 2023 के बारे में। यदि Bank of Baroda में आप जून 2023 में एफडी करते हैं एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल या फिर दस साल के लिए, तो जून 2023 में कितना ब्याज Bank of Baroda से मिलेगा। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आप कितना रुपया एफडी करवाना चाहते हैं और कितने सालों के लिए, मैं कैलकुलेट करके आप सभी को बताऊंगा। तो चलिए जान लेते हैं bank of baroda fd scheme June 2023 के बारे में पूरे विस्तार से, जैसे bank of baroda fd scheme कैसे खुलवाएं, Documents क्या-क्या लगेगा, bank of baroda fd scheme में कितने पैसे से आप स्टार्ट कर सकते हैं, कितना ब्याज मिल रहा है जून 2023 में Bank of Baroda में, नॉमिनी की फैसिलिटी है या नहीं है, क्या इस स्कीम को आप एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में ट्रांसफर कर सकते हैं अथवा नहीं कर सकते। तो तमाम जानकारियां bank of baroda fd scheme June 2023 से जुड़ी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। दोस्तों Bank of Baroda एक गवर्नमेंट सेक्टर बैंक है, तो आपके द्वारा किया गया एफडी सुरक्षित होगा। दोस्तों एफडी स्कीम में आपको एक ही बार फिक्स करना होता है, चाहे आप एक हज़ार रुपये करें, पचास हज़ार करें या फिर एक लाख रुपए। जैसे कि आप एफडी करवाना चाहते हैं एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल या फिर दस साल के लिए, तो उतने ही टाइम के लिए आपका रुपया फिक्स हो जाता है और टाइम पूरा होने के बाद ब्याज के साथ मूलधन सीधे आपके बैंक के खाते में आ जाता है। चलिए जानते हैं Bank of Baroda में फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम जून 2023 में आप कैसे खुलवाएंगे। सिंगल अकाउंट में एक व्यक्ति के नाम से, जॉइंट अकाउंट में दो या तीन व्यक्तियों के नाम से भी आप Bank of Baroda में फिक्स्ड डिपॉजिट कर सकते हैं। दोस्तों bank of baroda fd scheme 2023 पे आप कैश या चेक के माध्यम से भी खोल सकते हैं। यदि आपके पास सेविंग अकाउंट है तो आपको एक एस टी डी आर फॉर्म भरकर भी आप एफडी करवा सकते हैं। Documents की बात करें तो Aadhaar card, PAN card, photo देकर आप बड़ी आसानी से Bank of Baroda में एफडी कर सकते हैं। Deposit Limit की बात करें, यानी कितने पैसे से आप bank of baroda fixed deposit को शुरू कर सकते हैं, तो दोस्तों कम से कम आप एक हज़ार रुपये से bank of baroda fd scheme 2023 पे फिक्स शुरू कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा की कोई भी लिमिट नहीं है, यानी आप bank of baroda fd scheme 2023 में आप अनलिमिटेड रुपया भी एफडी कर सकते हैं।
दोस्तों अभी कितना ब्याज है bank of baroda fd scheme June 2023 में और कितना मैच्योरिटी मिलेगा अभी के interest rate से जनरल और सीनियर सिटीजन्स को, चलिए जानते हैं एक लाख रुपए के फिक्स्ड डिपॉजिट में।
अभी जून 2023 में Bank of Baroda में यदि आप एफडी करते हैं तो सात दिनों से लेकर 45 दिनों तक जनरल को तीन परसेंट, सीनियर सिटीजन्स को साढ़े तीन परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। छियालीस दिनों से लेकर 180 दिनों तक के लिए जनरल को साढ़े चार परसेंट, सीनियर सिटीजन्स को पाँच परसेंट, एक सौ अस्सी दिन से लेकर 210 दिन के लिए जनरल को five point two five percent, senior citizens को 5.75 परसेंट, जबकि 211 दिन से लेकर 270 दिनों के लिए जनरल को 5.75 परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को 6.25 परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है।
Bank of Baroda fd scheme में दो सौ इकहत्तर दिनों से लेकर एक साल से कम के लिए जनरल को 5.75 परसेंट, सीनियर सिटीजन्स को 6.25 परसेंट, एक साल से अधिक और दो साल तक के लिए जनरल को 6.75 परसेंट, सीनियर सिटीजन्स को 7.25 परसेंट, दो साल से अधिक और तीन साल तक के लिए जनरल को 7.05 परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को 7.55 परसेंट का इंटरेस्ट अभी मिल रहा है। तीन साल से अधिक और पाँच साल तक के लिए bank of Baroda FD scheme general को 6.50 परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को 7.15 परसेंट का इंटरेस्ट दे रही है, जबकि पाँच साल से अधिक और दस साल तक के लिए जनरल को 6.50 परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को 7.50 परसेंट का इंटरेस्ट अभी आपको मिल रहा है। तिरंगा Deposit स्कीम जिसमें तीन सौ निन्यानवे दिनों के लिए आप एफडी कर सकते हैं, जिसमें जनरल को 7.25 परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को 7.75 परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। अब चलिए जानते हैं एक साल से लेकर 10 साल तक के लिए मैच्योरिटी कितनी मिलेगी यदि आप एक लाख रुपए की फिक्स Deposit करते हैं bank of Baroda FD scheme June 2023 में। एक साल की फिक्स Deposit में bank of baroda FD scheme general को एक लाख छः हज़ार नौ सौ बाईस रुपये की मैच्योरिटी दे रही है, जबकि सीनियर सिटीजन्स को एक लाख सात हज़ार चार सौ उनचास रुपये मिल रहे हैं। दो साल की फिक्स Deposit में bank of baroda FD scheme में जनरल को एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये, जबकि सीनियर सिटीजन्स को एक लाख पंद्रह हज़ार चार सौ तिरपन रुपये का इंटरेस्ट मिल रहा है। वहीं तीन साल की फिक्स Deposit में जनरल को एक लाख तेईस हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये और सीनियर सिटीजन्स को एक लाख पच्चीस हज़ार एक सौ पचपन रुपये की मैच्योरिटी मिल रही है, जबकि पाँच साल की एफडी में जनरल को एक लाख अड़तीस हज़ार इकतालीस रुपये और सीनियर सिटीजन्स को एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ चौबीस रुपये की राशि मिलेगी। दस साल की एफडी यदि आप करते हैं bank of baroda FD scheme में तो जनरल को एक लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये, जबकि सीनियर सिटीजन्स को दो लाख दस हज़ार दो सौ चौंतीस रुपये की राशि मिलेगी। तीन सौ निन्यानवे दिनों के लिए यदि आप तिरंगा Deposit स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो दोस्तों जनरल को एक लाख आठ हज़ार एक सौ अंठावन रुपये और सीनियर सिटीजन्स को एक लाख आठ हज़ार सात सौ उनतालीस रुपये की राशि मिलेगी।
दोस्तों Bank of Baroda में टीडीएस की बात करें तो जनरल के लिए चालीस हज़ार रुपये की लिमिट है और सीनियर सिटीजन्स को पचास हज़ार रुपये की लिमिट है। यानी एक साल में, एक फाइनेंशियल ईयर में यदि ये लिमिट्स क्रॉस कर जाती हैं तो उसके ऊपर आपको टीडीएस देना होगा। दोस्तों bank of baroda FD scheme June 2023 में यदि आप एफडी करते हैं तो आपको नॉमिनेशन की फैसिलिटी भी मिलती है। साथ ही साथ जरूरत पड़ने पर आप एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच अपने फिक्स्ड Deposit स्कीम को ट्रांसफर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी bank of baroda FD scheme June 2023 से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। यदि आपको वीडियो आज की अच्छी लगी तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।